नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं एक बार फिर कोलेजियम बनाम अपॉइंटमेंट या NJAC. कॉलोनी कोलेजियम बनाम NJAC के मामले में हम सब देख ही रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट लगातार वार्निंग दे रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि केंद्र के अधिकारियों को या जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठे हुए लोग हैं उनको सावधान करिए, उन वो उनको ऐसे बयान देने से बचना चाहिए, ज़मीन पर उसका प्रभाव अच्छा नहीं जा रहा है। अटॉर्नी जनरल को ऐसा बोला था। उसके बावजूद ऑनरेबल वाइस प्रेसिडेंट ने राज्यसभा में अपने स्पीच में कह दिया और आज किरण रिजिजू साहब ने हाई पार्लियामेंट में उनसे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए। उन बंच ऑफ क्वेश्चंस में जो उन्होंने जवाब दिए हैं वो निश्चित रूप से जुडिशरी में जो कोलेजियम है उसके चिंता करने के विषय हैं। एक तरफ तो कोलेजियम जो रिकमेंडेशन कर रही है उसमें से कुछ स्वीकार करती है केंद्र की सरकार, कुछ उसमें स्वीकार नहीं करती। जो नहीं स्वीकार करती उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन चली जाती है और सुप्रीम कोर्ट ये बयान दे देता है कि सरकार मानने के लिए बाध्य है, प्रेसिडेंट बाउंड है। उसके बाद एक फिर फाइल आती है हाई कोर्ट के जजेस के अपॉइंटमेंट को लेकर, जिसको वापस कर देती है केंद्र की सरकार। उसके बाद फिर से बयानबाजी उस पर शुरू होती है। एडॉक जजेस के अपॉइंटमेंट को लेकर बयान शुरू होता है। एडॉक जजेस को लेकर किरण रिजिजू यानी कि LAW minister स्टेटमेंट देते हैं। एडॉक जजेस को लेकर सुप्रीम कोर्ट के रोल को कम कर देते हैं और ये कहते हैं कि हमने सुप्रीम कोर्ट में ऑलरेडी ये लगा रखा है कि आप हाई कोर्ट के जजेस जो रिटायर्ड जज हों या जो चीफ जस्टिस रिटायर हो रहे हों, एक वर्ष के अंदर जो रिटायर्ड हुए हों उनको पुनः वहीं पर लगाया जा सकता है, प्रेसिडेंट से कंसेंट ले लीजिए, इसमें कोलेजियम की कोई आवश्यकता नहीं है और इस प्रकार से उन जजेस को कंटिन्यू किया जा सकता है। दूसरी तरफ कोलेजियम चाहती है कि वो ही उनका अपॉइंटमेंट करे। सवाल यहाँ पर केंद्र की सरकार का भी वैलिड है कि अगर जो एक बार अपॉइंट हो चुके हैं, जो साठ बासठ वर्ष की आयु क्वालिफाई कर चुके हैं, केवल इतना ही से तो है, इसके अतिरिक्त वो जजेस जो ऑलरेडी दस साल पंद्रह साल जुडिशरी में बैठ चुके हैं उनके एडॉक अपॉइंटमेंट को लेकर कहाँ समस्या है, क्या उसके लिए कोलेजियम की क्यों आवश्यकता है? चीफ जस्टिस उसकी एक सूची बनाए कि भाई हमारी हाई कोर्ट से ये ये लोग रिटायर्ड हुए हैं, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए कहा ये रिटायर हुए हैं और इनमें से केंद्र की सरकार जिनको रिपीट करना चाहे या जो दोनों के मिलकर बात हो तो फैसला कर ले। इसमें सुप्रीम कोर्ट की कोलेजियम का कोई रोल नहीं है और इस प्रकार केंद्र की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि फैसला आपके हाथ में है, हमने तो बहुत पहले ही इस पर एक अपनी लाइन ऑफ एक्शन कहें या फिर एक गाइडलाइन कहें या फिर रिकमेंडेशंस कहें, वो हमने सुप्रीम कोर्ट को दे रखी है। सुप्रीम कोर्ट स्वयं, कोलिजियम स्वयं उस पर फैसला नहीं दे पा रहा है या सुप्रीम कोर्ट उसका फैसला नहीं कर पा रहा है। तो एक तरफ तो ये एडॉक जजेस को लेकर, यानी कि कुल मिलाकर कोलिजियम का रोल कैसे कम हो या कोलिजियम के रोल की आवश्यकता है या नहीं है, ये एक विषय बना हुआ है। सवाल दूसरा भी है। दूसरा सवाल यह है कि तमाम हाई कोर्टों के नाम, कुछ हाई कोर्टों के नाम तो उनके राज्यों के नाम से हैं, कुछ हाई कोर्टों के नाम वो वहाँ के जिल डिस्ट्रिक्ट के नाम पर हैं, जैसे मद्रास, तब तमिलनाडु हाई कोर्ट हो सकता है, मुंबई बॉम्बे हाई कोर्ट महाराष्ट्र हो सकता है, इलाहाबाद हाई कोर्ट, इलाहाबाद का राज का नाम योगी सरकार ने बदल दिया और प्रयागराज कर दिया, उसके बावजूद अभी हाई कोर्ट का नाम इलाहाबाद ही रह, चल रहा है। कोलकाता हाई कोर्ट। कुल मिलाकर सरकार ने कहा कि हमने इस पर वार्ता करनी शुरू की है, ये सभी हाई कोर्ट राज्य के नाम से चलें ऐसा प्रयास है, लेकिन सरकार नाम बदल नहीं सकती क्योंकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट का सेपरेट ज्यूरिडिक्शन लगता है। इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी के नाम से वो स्वयं उस पर फैसला करते हैं कि इसका नाम बदला जाए कि ना बदला जाए। इसलिए सरकार अगर डिस्ट्रिक्ट का नाम बदल भी देती है, जैसे मैंने कहा कि इलाहाबाद का नाम बदल कर प्रयागराज रख दिया गया, तो भी अब वो हाई कोर्ट का नाम तो अभी भी इलाहाबाद ही चल रहा है, क्योंकि जुडिशरी उस पर डिसाइड करेगी और जुडिशरी जब तक डिसाइड नहीं कर लेती तब तक वैसे ही चलेगा। इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी इसका कारण है। ठीक है, समझ में आता है इंडिपेंडेंट जुडिशरी। लेकिन जो सवाल आज सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के विषय में पूछे गए, उन जवाबों का जो LAW minister ने जवाब दिया, मुझे लगता है कि वो अप्रत्याशित अप्रत्याशित जवाब हैं, उन सबको हमको जानना चाहिए। उन्होंने कहा कि भाई देखिए, सुप्रीम कोर्ट, मतलब सवाल ये था कि पेंडिंग केस कितने, उन्होंने कहा सत्तर हज़ार केसेस लगभग सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, चौंतीस जजेस हैं केवल, और पौने सवा चार करोड़ केस या पाँच करोड़ केसेस काउंट होते जा रहे हैं जो देश में पेंडिंग है। अब ये पाँच करोड़ लोग जिनके केसेस पेंडिंग है, या मैं कहूँ वो कहते हैं पाँच करोड़ परिवार, क्योंकि पाँच करोड़ केसेस का मतलब है कि ये संभव है कि सात आठ करोड़ परिवार, दोनों पार्टी, अगर एक केस में दो पार्टी होती हैं सिविल के मामले में, क्रिमिनल के मामले में राज्य और वो होता है, तो हम एवरेज निकालें तो तो पाँच करोड़ केसेस का मतलब लगभग सात से आठ करोड़ परिवार। अब देश में सात से आठ करोड़ केसेस अगर पेंडिंग हैं तो उसका कारण तो वो कहते हैं कि हम इस पर नज़र रखे हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग का कारण वो बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक्स्ट्रा बर्डन है फ्रिवलस पीआईएल। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट उन्होंने उठाया का फ्रिवलस पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में तमाम आती हैं, ना काबिल जजेस। उन्होंने कहा काबिल जजेस तो उनका काम है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर ही सुने जो कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड हो। खाली पीली की बेल एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट में लग जाती हैं, सुप्रीम कोर्ट में बेल एप्लीकेशन का कोई काम नहीं है, हाई कोर्ट फाइनल कोर्ट है।
और इसके अतिरिक्त तो उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ऊपर ओवरबर्डन इसलिए है क्योंकि फ्रिवलेस पीआईएल वहां पर आती है। तो उन्होंने कहा जो काबिल जजेस होते हैं, काबिल जजेस तो फ्रिवलेस पीआईएल सुनेंगे नहीं, लेकिन अब काबिल जजेस हम कहाँ से लाएं? तो उन्होंने कहा कि भाई पेंडिंग का एक कारण है क्योंकि जुडिशरी हमारे हाथ में है नहीं, इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी के नाम से अपॉइंटमेंट कोलेजियम के हाथ में है, और कोलेजियम जो अपॉइंटमेंट करता है वो जो नाम प्रपोज करते हैं, काबिल लोगों के नाम ढूंढना मुश्किल होता है, काबिल लोगों के नाम मिले तो वो वैकेंसी भर जाए। अब चूंकि वैकेंसी क्यों नहीं भर पा रही, तो वो कहते हैं कि भाई हम तो लगातार प्रयास कर रहे हैं कि जुडिशरी की सारी वैकेंसियां भरी रहें, लेकिन कोलेजियम या जो appointment process है वो सुप्रीम कोर्ट ने अपने हाथ में रखा है, इसलिए उन अपॉइंटमेंट के प्रोसेस में टाइम लग जाता है। बात गजब की है। फ्रिवलेस पीआईएल का मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट जो राज्य की पॉलिसी वर्क हैं, जैसे एक पीआईएल पीछे हम सबने देखा है मोनेटाइजेशन पर थी। अब मोनेटाइजेशन की पीआईएल पर बात तो ये हुई कि भाई ये आप क्यों सुनेंगे, क्योंकि मोनेटाइजेशन तो स्टेट पॉलिसी का मामला है, और मोनेटाइजेशन में जो कुछ भी हो चुका है, डीमोनेटाइजेशन में जो कुछ भी हो चुका है, वो सब कुछ, या डीमोनेटाइजेशन शब्द इस्तेमाल करें या हम नोटबंदी शब्द इस्तेमाल करें, तो जो नोटबंदी हो चुकी है या नोट परिवर्तन हो चुका है, उन सभी मामलों में अब हो क्या सकता है? सुप्रीम कोर्ट से अटॉर्नी जनरल ने कहा कि भाई आपका रोल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट से तमाम तरह के जजेस ने कहा, वकीलों ने कहा जो प्रेजेंट हो रहे थे, आपका रोल नहीं है। कहते हैं रोल तो नहीं है, लेकिन फिर भी हम आंख नाक बंद करके हाथ फोल्ड करके कैसे बैठ जाएं, हम तो सुनेंगे इसको। अब इसको क्या कहेंगे? इस तरह की तमाम पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में जो सरकार के काम हैं, जो एग्जीक्यूटिव के काम हैं, जो पार्लियामेंट के काम हैं या जो सिस्टम के काम हैं, वो कामों की पॉलिसी मैटर को लेकर सुप्रीम कोर्ट में तमाम, हाई कोर्ट में तमाम पिटिशंस आती हैं और सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट उसको सुनता भी है बहुत बार। तो इनका कहना यह था कि भाई आप क्यों सुनते हैं, आपका रोल केवल कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर को सुनना है। ये बात दो बातें थीं, एक तो न्यू जो जो new Delhi international arbitration centre का बिल सुप्रीम पार्लियामेंट में आया था, उस पर डिस्कशन कर रहे थे, और इसके अलावा bunch of applications, bunch of questions supreme court supreme court के विषय में या जुडिशरी के विषय में थे, वो उन पर जब बहस चल रही थी तो उसमें किरण रिजिजू साहब उस पर जवाब दे रहे थे। किरण रिजिजू साहब ने और बात कही, उन्होंने कहा कि भाई ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम में दो तीन बड़ी बातें हैं जिन पर हमें ध्यान देना चाहिए। उन्होंने कहा पहली बात तो यह है कि भाई सरकार चाहती है जल्दी से केस पेंडिंग ना बचे, जल्दी से जल्दी से जल्दी डिसाइड हो।
और जल्दी से जल्दी डिसाइड होने के लिए हमें क्या करना था, हमें इंफ्रास्ट्रक्चर देना था। तो हमने इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में पूरे देश में कोई भी हाई कोर्ट ये नहीं कह सकता कि इंफ्रास्ट्रक्चर की उनको आवश्यकता है या हमने प्रोवाइड नहीं किया, क्योंकि जो फंड्स देने का काम है वो हम कर रहे हैं। अब बात आती है कि सेंटिमेंट की, तो सुप्रीम कोर्ट, अब देखिए ये एनडीटीवी की वेबसाइट ने इसको कहा है कि सुप्रीम, मतलब ये इंप्रेशन गया, उनका कहना है कि किरण रिजिजू साहब का इंप्रेशन गया कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट की सेंटिमेंट या फिर लोगों के सेंटिमेंट को ध्यान नहीं दे रहा है, उसको सम्मान नहीं दे रहा है। उन्होंने कहा कि 1993 के बाद अपॉइंटमेंट हमारे पास है नहीं, NJAC 2014 में लाया गया था ताकि अपॉइंटमेंट सही और योग्य लोगों के हो सके। सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में इसको स्क्रैप कर दिया था, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। साथ में किरण रिजिजू साहब ने यह कहा कि जो अपॉइंटमेंट का प्रोसेस है उसमें अच्छे से अच्छे काबिल जजेस आए, इसके लिए आवश्यक है कि judicial appointment कमीशन हो और वो सही से अच्छे काबिल जजेस को ढूंढ पाए। तो इनका वेबसाइट का कहना है कि, कि किरण रिजिजू साहब या लॉ मिनिस्टर ये इंप्रेशन दे रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट की कोलेजियम अच्छे जजेस को नहीं चुन पा रही है या अच्छे नाम प्रपोज नहीं कर रही है, इसलिए केंद्र की सरकार जो नाम आते हैं उन नामों से कुछ नाम पीछे वापस कर देते हैं या उनके अपॉइंटमेंट नहीं करते हैं। बात तो बिल्कुल ठीक कही, मतलब सोच रहे हैं एनडीटीवी का ये वेबसाइट, लेकिन उनका कहना है, मतलब लॉ मिनिस्टर का कहना है कि भाई एक स्मूथ प्रोसेस होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट का जो काम है वो करना चाहिए उसको। सुप्रीम कोर्ट का काम जुडिशरी की इंडिपेंडेंस हम भी चाहते हैं, जुडिशरी इंडिपेंडेंट रहे, जुडिशरी सही से फंक्शन करे, जुडिशरी में इम्पार्शियलिटी हो, पार्शियलिटी ना हो, ये सब हम चाहते हैं और हम उस पर काम भी कर रहे हैं। तमाम तरह के चीफ जस्टिस, तमाम स्टेटों के चीफ जस्टिसों के साथ हम बैठे भी हैं, उनसे वार्ता भी कर रहे हैं, हम ये पब्लिक फोरम की तरह इस पर काम करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम करें क्या, हमारे हाथ में है नहीं, इसलिए हम कुछ कर नहीं सकते। और जब तक कोलेजियम डीरेल, डीरेल ना हो तब तक कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि कोलेजियम ही सबसे बड़ी समस्या है। ये बात तो वाइस प्रेसिडेंट साहब ने भी कही थी। उन्होंने कहा था कि आपने संसार का कोई देश चुना है जो डेमोक्रेटिक अपने आप को कहता हो और संविधान की पोस्ट पर बैठा व्यक्ति अपना उत्तराधिकारी चुनता हो। पहले ये तो रजवाड़ों में होता था, जब मनारकी हुआ करती थी तो राजा अपने उत्तराधिकारी चुनता था, जो बैठ जाता था वो फिर अपना उत्तराधिकारी चुनता था। तो जब हम रिपब्लिक अपने आप को कहते हैं, जब हम डेमोक्रेटिक अपने आप को कहते हैं, तो रिपब्लिक का मतलब क्या? रिपब्लिक का मतलब है कि यहाँ पर कोई स्थायी सीट नहीं होगी, कोई वंशानुगत सीट नहीं होगी। डेमोक्रेटिक का मतलब क्या? डेमोक्रेटिक का मतलब है कि लोगों के द्वारा लोगों की और लोग ही बैठेंगे, लोगों के लिए सरकार बनेगी। और जब डेमोक्रेसी भारत में है तो कभी आप सुन सकते हैं कि जब हम अपने संविधान में कह रहे हैं वी पीपल ऑफ इंडिया, जब पी पीपल ऑफ इंडिया की बात करते हैं, हम भारत के लोग की बात करते हैं, तो भारत के लोगों का रिफ्लेक्शन तो पार्लियामेंट में जाता है और पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए कानून को जुडिशरी अपास्त कर देती है। ये संसार के किसी कोने में नहीं होता। अपास्त करने के बजाय उसकी जो कमियां हैं उन कमियों को स्ट्रक्चर बनाकर सरकार को दे देना चाहिए, पार्लियामेंट को भेज देना चाहिए कि भाई इसमें ये कमी रहेगी, पार्लियामेंट उसको सुधारे, सही करे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट कानून बनाए और सुप्रीम कोर्ट कानून खत्म कर दे, ये धनखड़ साहब का कहना था, ये संसार के किसी और देश में नहीं होता जैसा हमारे यहाँ होता है। और ये हम आप सबको जिम्मेवारी देते हैं कि आप इनके जवाब दें कि क्या संसार में कहीं भी होता है, ढूंढ कर लाएं संसार में कहीं भी होता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते समय अटॉर्नी जनरल को यह कहा था कि संविधान की पोस्ट पर बैठे हुए लोगों को इस तरह के कमेंट देने से बचाइए, उनको मना करिए कि वो इस तरह के कमेंट ना करें। अब मुझे समझ नहीं आता कि इसका सोल्यूशन क्या है। अब सरकार, हालांकि पीछे बात सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि जब तक नया सिस्टम कोई नहीं आ जाता, पार्लियामेंट कोई लॉ नहीं बना देती, तब तक कोलेजियम इज फाइनल, ये कुछ वेबसाइटें कहती हैं। दूसरी ये कहती हैं कोलेजियम तब तक उसको बचा कर रखा जाएगा जब तक टीथ हैं, टिल द लास्ट टीथ। यानी कि सुप्रीम कोर्ट की बेंच कह रही थी कि हम तब तक इसको बचा कर रखेंगे जब तक मेरे पास दांत हैं, मतलब till the last teeth, up to teeth, ऐसे शब्द इस्तेमाल किया था। तो हम इसको बचाकर रखेंगे, ये लॉ ऑफ लैंड है, ये ज़मीन का कानून है और ये कानून का पालन सबको करना पड़ेगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे पार्लियामेंट करती है। तो पार्लियामेंट के पीछे तो हम भारत के लोग हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पीछे हम भारत के लोग कब चले गए? सुप्रीम कोर्ट के पीछे हम भारत के लोग नहीं चले गए। किरण रिजिजू साहब ये कह रहे हैं कि जब जजमेंट नहीं होते हैं, जब केस पेंडिंग रहते हैं, तो जनता के बीच में चूंकि हम जाते हैं इसलिए सवाल हमसे पूछे जाते हैं और हमसे कहा जाता है कि ये पेंडिंग केसेस का क्या कर रहे हैं आप, ये कैसे सेटल करेंगे, ये कैसे इनका सोल्यूशन निकलेगा। हमारे पास उसका कोई जवाब नहीं होता है, लेकिन हम प्रयास कर रहे हैं कि जुडिशरी के साथ मिलकर किसी प्रकार से इस प्रकार के क्वेश्चंस का आंसर दिया जा सके। मुझे लगता है कि इस समय जो जुडिशरी में ये इंप्रेशन जुडिशरी का आ रहा है कि जुडिशरी अडिग है और वो नहीं चाहती कि किसी प्रकार से लीगल या जुडिशियल रिफॉर्म्स आएं, ये इंप्रेशन नहीं जाना चाहिए था। और ये इंप्रेशन भी नहीं जाना चाहिए था कि सरकार जुडिशरी के ऊपर अननेसेसरी दबाव बनाए, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि खासतौर से राघव चड्ढा जब एक प्राइवेट मेंबर बिल आया था, राघव चड्ढा ने विरोध कर दिया था आम आदमी पार्टी से और ये कहा था, जबकि बिल लाने वाले सीपीआईएम था, सीपीआईएम ने कोलेजियम को लेकर, एनजेएसी को लेकर बिल लेकर आए, अभी अभी उस पर डिसीजन नहीं हुआ, लेकिन वो बिल लेकर आए हैं कि भाई जुडिशियल जुडिशियल ऑफिसर्स की अकाउंटेबिलिटी को लेकर, जुडिशियल ऑफिसर्स की इन कैपेसिटी को लेकर, इन एलिजिबिलिटी को लेकर, या उनके द्वारा किए गए कोई प्राइवेट अपराध को लेकर, तो उनको भी क्रॉस चेक करने की व्यवस्था होनी चाहिए, उनको भी सही करने की व्यवस्था होनी चाहिए, उन पर मुकदमे चलने की व्यवस्था होनी चाहिए। ये सीपीआईएम के एक मेंबर भट्टाचार्य जी लेकर आए थे। राघव चड्ढा ने कहा कि जैसे आप ईडी का इस्तेमाल करते हैं, सीबीआई का इस्तेमाल करते हैं, दूसरी इनकम टैक्स एजेंसियों का इस्तेमाल करते हैं, वैसे ही जुडिशरी को भी अपने हाथ में लेना चाहते हो, इसलिए इस बिल का हम विरोध करते हैं। तो आम आदमी पार्टी हो गई और तमाम तरह की इस तरह की पार्टियां हैं जो इस पर विरोध कर रही हैं कि नहीं साहब जुडिशरी पर ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन जुडिशरी के इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी का अपॉइंटमेंट से क्या लेना? इंडिपेंडेंट ऑफ जुडिशरी का मतलब होता है in the judicial system no one will, no one will intervene. ये किरण रिजिजू साहब ने कहा भी। उन्होंने कहा कि भाई अगर मैं इससे ज़्यादा बोलूँगा, जितना मैं बोल गया इससे ज़्यादा बोलूँगा तो ये माना जाएगा कि जुडिशियल सिस्टम में इंटरवीन कर रहा हूँ, इसलिए मैं जुडिशियल सिस्टम में कोई इंटरवीन नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल आपके प्रश्नों का जवाब दे रहा हूँ, जिन जवाबों में मैं ये कहता हूँ कि हमें इंटरवेंशन नहीं करना। जुडिशियल इंटरवेंशन का मतलब ये होता है कि कोई जजमेंट सरकार अपनी तरफ से करवाने के लिए जुडिशरी को बाध्य करे, लेकिन अपॉइंटमेंट तो सारी हम IAS का अपॉइंटमेंट करते हैं, PCS का अपॉइंटमेंट करते हैं, तमाम तरह के अपॉइंटमेंट जो एग्जीक्यूटिव फंक्शन से होते हैं, तो फिर क्या इसका मतलब हो गया कि वो बॉडी इंडिपेंडेंट नहीं रही या कोई भी बॉडी इंडिपेंडेंट नहीं रही? ये तो बहुत सारे प्रश्न हैं, इन प्रश्नों के जवाब कौन देगा, कैसे देगा, क्या होगा, ये तो भविष्य बताएगा। लेकिन ये जो कुछ भी चल रहा है दोनों के बीच में, वो इंप्रेशन अच्छा नहीं दे रहा है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।